हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? एक चीज जो मेरे पास बहुत सारा क्वेरी आ रही है वो ये है कि हमारे चेहरे पे गर्मियों में छोटे-छोटे से दाने बनने लगते हैं और ये आम समस्या है। ज्यादातर ये चीज ऑयली स्किन वालों के साथ भी हो सकती है, सेंसिटिव स्किन वालों के साथ भी हो सकती है, या फिर आप टीनेजर हैं, 15-16 साल के बाद भी ये प्रॉब्लम बहुत ज्यादा आती है कि छोटे-छोटे से दाने बनते हैं, कई बार लाल कई बार सफेद दाने बनने लगते हैं और उसके बाद वो एक्ने का रूप ले लेते हैं और बाद में निशान उनके रह जाते हैं। तो आज मैं आपके साथ एक घरेलू उपाय लेकर आई हूँ। जैसे कि हमेशा मेरी आसान सी रेमेडीज होती हैं, आपको सिर्फ इसके लिए कच्चा दूध यूज करना है। दो तरह से बताऊंगी आपको कच्चा दूध यूज करना है। आपकी उम्र 15 साल है या फिर 50 साल है, आप अगर इस तरह से कच्चे दूध को यूज करेंगे तो आपकी जो गर्मियों में छोटे-छोटे दाने होने की समस्या है वो बिल्कुल जड़ से खत्म हो जाएगी और उनके जो निशान रह जाते हैं या फिर वो एक्ने का रूप ले लेते हैं वो कभी नहीं होगा। और टीनेजर अगर आप हैं, 13, 14, 15 साल के भी आप हैं, तब भी आप इसको यूज कर सकते हैं, या फिर आपके घर में इस उम्र के बच्चे हैं उनको भी आप ये उपाय कर सकते हैं। मैंने खुद ने अपनी टीनेज से यूज किया है तो आपके साथ आज ये नुस्खा शेयर कर रही हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो।
आसान सा घरेलू उपाय है, आपको लेना है मुल्तानी मिट्टी पाउडर। अगर आपके पास ब्लॉक फॉर्म में मुल्तानी मिट्टी हो तो वो तो बेस्ट है, वो ना हो तो आप मार्केट से इस तरह का पाउडर भी परचेज कर सकते हैं। और उसको आप एक चम्मच लीजिए। आप किसी भी एज के हैं, मुल्तानी मिट्टी हमेशा हमारी स्किन पे सूट करता है। साथ में आपको लेना है कच्चा दूध, वो दूध जो उबला हुआ नहीं होता, बिल्कुल रॉ फॉर्म में कच्चा दूध लीजिए। ठंडा ठंडा दूध हमारे स्किन पे नेचुरली बहुत बढ़िया गोरा निखार देता है। अगर आपको लगे कि आपका कभी भी किसी भी मौसम में चेहरा बहुत ज़्यादा डल पड़ रहा है, चेहरे पे ग्लो नहीं है, बस अपने चेहरे पे कच्चा दूध लगाना शुरू कर दीजिए। एक तो ये आपकी स्किन पे कोई साइड इफेक्ट नहीं देगा, किसी भी आप उम्र के हैं, किसी भी स्किन टाइप के हैं, आपकी स्किन पे एक नेचुरल सा पिंकिश सा ग्लो देना शुरू कर देगा। बहुत ही नेचुरल एक एजेंट है जो आपकी स्किन पे फटाफट से काम करना स्टार्ट कर देता है। तो बस एक साफ सुथरे चेहरे पर आपने जो ये एक पेस्ट बनाया मुल्तानी मिट्टी और कच्चे दूध का, इसको अप्लाई करना है। और ये आप चाहें तो डेली भी कर सकते हैं नहाने जाने से पहले, नहीं तो हफ्ते में 3-4 बार भी कर सकते हैं, जैसा आपको कन्वीनियंट हो वैसा आप इसको करें, लेकिन इसको यूज़ ज़रूर करें। पूरी गर्मी अगर आप इसको यूज़ करते हैं या फिर 10-15 दिन भी यूज़ कर लेते हैं तो आपके चेहरे पे जो सफ़ेद और लाल रंग के छोटे दाने बनने का प्रॉब्लम है, किसी भी तरह से स्किन पे रैश होते हैं, हीट बम्प्स निकलते हैं, गर्मियों में टैनिंग हो जाती है, या फिर 14-15 साल के छोटे बच्चे जिनको नए नए एक्ने बस्ट होना स्टार्ट हुए हैं, चेहरा बहुत ही ज़्यादा अजीब लगता है, उनके लिए बेस्ट ऑप्शन है। मुल्तानी मिट्टी अगर आपके पास ना हो तो आप बेसन भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन बेसन कुछ लोगों को सूट नहीं करता है, इसलिए मैंने मुल्तानी मिट्टी यूज़ की है। लेकिन अगर आपको बेसन सूट करता है तो आप बेसन और दूध का मिक्सचर भी बना के इस तरह से लगा सकते हैं। मैंने कई सारे फेस वॉश पाउडर्स आपके साथ शेयर किए हैं जिसमें मैंने मुल्तानी मिट्टी और बेसन का बहुत अच्छे से यूज़ करती हूँ मैं। दोनों ही स्किन को क्लीन करने के लिए नेचुरल फेस वॉश का काम करते हैं। जब आपका ये पूरी तरह से लग जाए तो इसको 15 मिनट छोड़िए, बहुत ज़्यादा क्रैक्स नहीं पड़ने देना है, हल्का गीला गीला ही हो जब तो आप इसको पानी लगा लगा कर मल मल के अच्छे से हटा दीजिए। जब आप इसको धो देंगे तो आप खुद फील करेंगे आपका चेहरा बहुत बढ़िया ब्राइट एंड ग्लोइंग हो जाएगा। किसी भी तरह के फेस वॉश की कोई ज़रूरत नहीं है, कोई मार्केट क्लेंजर की ज़रूरत नहीं है। बस मुल्तानी मिट्टी लीजिए, बेसन लीजिए, अपने चेहरे पे इस तरह दूध मिक्स कीजिए, लगाइए, कोई पैसे खर्च करने की ज़रूरत नहीं है। अब अगली चीज़ बताती हूँ, आपको एक चम्मच के करीब कच्चा दूध लेना है, उसमें आपको रोज़ वाटर डालना है। चार पांच बूंदे इसमें रोज़ वाटर की ऐड कीजिए, इसको मिक्स करिए और आपका एक ही नेचुरल क्लेंजर का काम हो गया, एक टोनर बन गया आपका। जिन लोगों को भी ना दाने बनते हैं उनकी स्किन पर टोनर की ज़रूरत बहुत अच्छी से रहती है, तो आपका एक नेचुरल टोनर बनकर रेडी हो गया। रोज़ रात को सोने से पहले आपको इसको अप्लाई करना है। मैं यूज़ करती हूँ डाबर का गुलाबरी रोज़ वाटर, आप कोई भी रोज़ वाटर यूज़ कर सकते हो। रात को सोने से पहले बिल्कुल 10 मिनट पहले चेहरे को इससे क्लीन कर लीजिए। पूरे दिन की जितनी भी डस्ट होगी या गर्मियों में तो हर थोड़ी थोड़ी देर में स्किन पे ऑयल सिक्रेशन होने की वजह से चिपचिपाहट आने लगती है, वो क्लीन हो जाएगी। तो उस चिपचिपाहट के साथ कभी भी मत सोया करें। इस तरह दोनों चीज़ों के कॉम्बिनेशन को मिक्स करके चेहरे को क्लीन कर लें। किसी भी एज के हैं, मैं गारंटी देती हूँ इससे कोई साइड इफेक्ट नहीं होने वाला। किसी भी एज के हैं, 10-15 साल के भी अगर आप हैं, आपके घर में बच्चे हैं, उनके चेहरे पे दाने बनते हैं, उनके चेहरे पे कोई चीज़ सूट नहीं करती है या बहुत जल्दी रैश हो जाते हैं, इस तरह से ये लगाइए। इस तरह आप लगाने के बाद इसको 5 से 7 मिनट सूखने दीजिए। ये इस तरह से ना ड्राई हो जाएगा, बिल्कुल डिसअपियर हो जाएगा दूध। बस चेहरे को नॉर्मल पानी से वॉश कर लीजिए, चेहरा पोंछ लीजिए। आपका चेहरा 10 दिन के अंदर अंदर अगर पिंकिश ग्लो नहीं देने लगे तो आप मेरा नाम बदल सकते हैं। वाकई बहुत अच्छी रेमेडी है, मैं भी अपने टीनेज से यूज़ कर रही हूँ, इसको ट्राई कीजिए, किसी भी एज के हैं ज़रूर यूज़ कीजिए।
आसान सा घरेलू उपाय है, बट इसको अगर आप रेगुलर यूज करेंगे तो आपको बहुत हद तक ये जो दाने होने की समस्या है गर्मियों में वो छुटकारा मिल जाएगा। स्किन बहुत ज्यादा क्लियर हो जाएगी। ऑयली स्किन है तो एक्सेस ऑयल खत्म हो जाएगा। ड्राई स्किन है तो उसके साथ आप शहद वगैरह यूज कर सकते हैं। कॉम्बिनेशन स्किन वालों के लिए भी बहुत अच्छा है, लेकिन इसको यूज जरूर कीजिए। मैं फिर बता रही हूँ, अगर आप टीनेजर या फिर आपके घर में कोई टीनेज के बच्चे हैं, लड़का हो या लड़की, आप ये उपाय यूज कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो को लाइक एंड शेयर करना मत भूलिएगा, चैनल पर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। फिर मिलती हूँ, बाय बाय।